आयुश्मान भारत वीशिव की सबसे बड़ी स्वास्ते सुरक्षा बीमा योजना है जिसके अंत्रिगर देश के 11 करोड परिवारों के 50-55 करोड तक लोगों को 5 लाक रुपे तक का वार्शिक स्वास्ते सुरक्षा बीमा योजना का लाप रापत होगा यह जानकारी केंद्रिय स्वास्ते बंपरिवार कल्यानमंती जगत प्रकाश नड़ा ने बिलासपुर की दियोली पंचायत मी ग्राम सवराज अव्यान के अंत्रिगर आयोजित आयुश्मान भारत दिवस की अफसर पर आयुश्मान लाभारतियों की शिनाकत दिवस के आयोज देश के डेड़ लाक सबसेंटरों को वर्ष 2020 तक निरोगी सेंटरों के रूप में परिवर्थित किया जा रहा है, जबकि इस वर्ष 18,000 सबसेंटरों को निरोगी सेंटरों में बदलने का लक्ष निर्धारित किया गया है. इन निरोगी सेंट्रों के क्षेत्री की अंतिकत आने वाले पर तेख 30 वर्षते अधिक आयू कि नागरी की अनिवारे रूप से हर प्रकार की शारीर का स्वास्ते चांच की जाएगी और वविश्य में होने वाले गंबेर बिमारियों के प्रती समय पर सचेत करके उन्हें उनका इलास करवाने की सुब्धा उपलवत करवाई जाएगी जिससे स्वास्ते की किशेतर में रोजकार की और अधिक अवसर सुलब होंगे। गुमंत्यु परवारों की बच्चों की टीका करण को भी सुलिश्यत किया जा रहा है। करते हुए कहा कि सरकार द्वारा चिलाई जा रहे ही जनकल्यानकारी योजनाएं इवन कारिकरम पात्तर लावार्टियों देख पहुंचे इसके लिए ब्यापक स्तरपर देश भर में कारिकरम आयोज़ित करके लोगों को जाब रुप किया जा रहा है ताकि वी योजनाओं कालाब उठा सके अब आप सीधे बोलो मेरे पास और कार्ड है मैं तो चले आप और सीधे जाकर क्या आप काम जाई यह बदर रहा देश साथ और आठ सिलेंडर पर राजनीदी करते थे प्रदान मंत्री मोदी जी ने कोई सिलेंडर के बगए रहे गए नी कोई कैस के बगए भारत में रहे गए नी इसकी चिंता की आपको मालूम है तो दो हजार चौदा में अठारा हजार गाओं ऐसे ते जिको बिजली नीजी कल प्रदान मंत्री जी ने ट्वीट करके बताया है कि 18,000 के 18,000 गाओं को बिजली पहुंचा दिरी है भारत में कोई गां रहे गया जहां बिजली है यह देश की बदल दस्वीर है पीका करण साल में एक प्रदेश बढ़ता था हम लोगों ने ढूंड ढूंड के ढूंड ढ आप फिर पदल दिया और सुच्छ बदल और सुच्छ बदल और सब्सक्राइब और एसा ने दंद दिया जिसने कहां ऐसे विजायका है जो नहीं का पांच महीने के अंदर कोई पानी कोंदा करके अटेंगे यह उता है लेकिन एक बात मैं आपसे करूँगा कि काम करने वाले को थापी नहीं दोगे फिरू नहीं खड़ा होगे पुछोगे नहीं अब बोलोगे जी सब बरबर आप बरबर है तो फिर बताओ बरबर ही होगा कि नहीं होगा इसलिए बदलते परिवेश में चीज़ों को समझना च कि मैं महीं महीं मैंने मैंने का जून में भी हो जागा चलेगा ना महीं में चलेगा यह हैं कमिट में इसने पूरब हिमाचल परदेश के सिंचाई एवं जन स्वास्तिया बागवानी एवं सैनिक कल्यान मंत्री महिंदर सिंख ठाकूर ने अपने संबोधन में जानकारी देते हुए बताया कि 65 करोड रुपे की लागत से निर्मित की जा रहे एक कोल डैम उठाओ पेजल योसना क शुभरम मेई माह में किया जाएगा उन्होंने कहा कि केंदर एवं राज्य सिरकार के स्युक्त परियासों से परदेश निर्नतन विकास की और अगरसर हो रहा है उन्होंने कहा कि विलासपूर में निर्मित होने वाले एम्स की चार दिवारी की कारे का टेंडर हो चुका है और जल्दी इसका कारे अरंब हो जाएगा। कारे अरंब में स्थानिय विधायक सुभास राकूर ने अपने स्वागत समरों में ग्राम सवरास अभ्यान तथा आईश्मान भारत दिवस्त के विश्य में विस्तरित जानकारी दी। उन्होंने कहा कि केंदे सरकार की सभी जनकल्यान कारी योस्तनाओं को परदे सरकार धरातल पर उतार कर हरवर को लाबांबित कर रही है।